दोस्तों कॉंग्रेस पार्टी करनाटका में एलेक्षन तो जीत गई है लेकिं कॉंग्रेस पार्टी में बहुत ज्यादा उठल उठल मची हुई है सिद्धा रमय्या के CM बनाने से पहले D.K. शिवकुमार ने कई खर्गे से बहुत बड़ी बाते दोस्तों करनाटक विदानसवा चुनाम में 135 सीटे हासिल कर इस पस्ट बहुमत हासिल करने के चार दिन बाद भी कॉंग्रेस सश्कार नहीं बना सकी है एक बार फिर करनाटका के सीम कौन बनेगा इस पर चर्चा होने लगी है मुकमत्री पत के लिए पार्टी के दो दिगजों सिद्र रमया और डिके शिवकुमार के बीग चल रहे मत बेट अब सब के सामने आ गए हैं इससे किना कॉंग्रेस पार्टी में बड़ी असंबंजस की स्तधी पैदा हो गई है दिके शिवकुमार सिद्र रमया में से किसी एक का चुनना कॉंग्रेस के लिए मुश्किल होता जा रहा है कॉंग्रेस अध्यक्ष मालिक अरजुन खरगे के अवासपर मंगल वारक नेताओं को दिन बर चली डगने कोई नतीजा नहीं निकला अब बुद्बार को एक बार फिर मेटिक मुलाई गई उसमें भी बाते हुई इन दोनों में से किसको हम बना सकें सीम के पेंडियर के लिए लेकिन उसमें भी अभी कोई चीज निकल के सामने नहीं आरी क्योंकि इतना टाइम हो गया करनाटका में इलेक्षन होने के बाद भी अभी तक एक नाम पे पिस्टि नहीं की गई है क्योंकि बहुत दी सवाल खड़े हो गए है जब आपके कुछ प्लैनिंग नहीं थी तो इलेक्षन आपने कैसे लड़ा अब इलेक्षन जीत गए है तो जल्दी आप जिस जनता ने आपको जिताया है उसके लिए कोई तो आप करे बिना सरकार के, बिना किसे सिम के कैसे ही कोई राज़ चल सकता है तेसलिन जल्दी करना पड़ेगा, जल्दी ही कॉंगरेस पार्टे को अपनी राय देनी पड़ेगी और कोई न कोई नतीज़ा निकालना ही पड़ेगा क्योंकि ये meeting कब से चल रही है Congress Party के meeting जैसे कि उसमें राहूल गांदी सुनिया गांदी सबसे बात हुई Congress अधियर खरगे की लेकिन उसमें भी कोई नतीजा नहीं निकल पाया क्योंकि दोनों जो सिधर मया है दोनों अड़ चुके हैं कि CM पत के लिए लेकिन अब ये देखने वाली बात होती है इन दोनों में से अब CM कौन बनता है और किसे ही सत्ता मिलेगी ये तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी अब क्योंकि इन दोनों में से कुछ ना कुछ दोस्तो सॉलुशन निकालना ही पड़ेगा कॉंग्रेस पार्टी को अगर अपनी सरकार बनानी है क्योंकि इतना दिन नहीं होना चाहिए और ये कब तक चलेगा ये तो देखने वाली बात होती है दोस्तो आपको क्या लगता है कॉंग्रेस पार्टी किसे अपना सीम केंडियेट बनाएगी हमें कॉमेंट करके अपना अपना जवाब जरूर दे अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर जरूर कर दे अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है